नमस्कार दोस्तों, wealth sky के एक और नए इंटरेस्टिंग वीडियो में आप सभी लोगों का स्वागत है। मेरा नाम है सुधीर और इस पर्टिकुलर वीडियो में हम बात करने वाले हैं निफ्टी एंड बैंक निफ्टी के बारे में। दोनों के चार्ट को अंडरस्टैंड करेंगे और समझेंगे यहाँ पे क्या मार्केट यहाँ से ब्रेकआउट देगा या फिर यहाँ से दोबारा से रेजिस्टेंस फेस करके नीचे दोबारा से जाएगा। तो इस पॉइंट को हम यहाँ पे समझेंगे, ठीक है। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले सबसे पहले बात कर लेते हैं मार्केट एट 11 के वीडियो की। मार्केट एट 11 के वीडियो में मैंने आपको क्लियरली समझाया था कि मार्केट का ट्रेंड पॉजिटिव बन रहा है, बट ऊपर की तरफ क्या है, मल्टीपल रेजिस्टेंस बने हुए हैं, तो वो रेजिस्टेंस को धीरे धीरे मार्केट तोड़ के ऊपर जाएगा। तो पहले इसने 18,100 को ब्रेक किया तो 18,025 के करीब 30 पे जाके इसने रेजिस्टेंस फेस किया, वहाँ से नीचे आया। दोबारा से जब इसने एक ट्रेंड पॉजिटिव बनाया तो यहाँ पे इसने हाई बनाया 18,176 का। मेरे को एक्सपेक्टेशंस ये था कि 18,190 या 95 का हाई बना सकता था। फिर इसने रेजिस्टेंस फेस किया क्योंकि ये सारे एरिया ऊपर के रेजिस्टेंस हैं, उसके बाद फिर नीचे आया। फिर इसने नया जो हाई बनाया था वो आपका बनाया था अराउंड 18,180 का। फिर नीचे आया, फिर जो हाई बना वो हमारा बना 18,183 का। कल के ट्रेडिंग सेशन में हमने 18,300 की कॉल में कामकाज किया था। 18,300 की कॉल में कल हमें 2 पॉइंट का लॉस हुआ था, क्योंकि कल हमारा क्या था, एक ट्रेंड पॉजिटिव बना था, तो कल हमने ट्रेड डाली थी अराउंड इस लेवल के आसपास। मैंने कल साढ़े सात रुपये और सात रुपये के आसपास मैंने ये कॉल ली थी 18,300 की। तो मेरे को एक्सपेक्टेशंस ये था कि कल एक मोमेंटम हो सकता है, बट because bank Nifty थोड़ा सा सेल ऑफ में, बैंक निफ्टी ने कल और आज दोनों दिन पार्टिसिपेट नहीं किया, जिसकी वजह से क्या है कि हमारे ये ऑप्शन उतना ज़्यादा मूव नहीं किया जितना हमें एक्सपेक्टेशंस था। तो कल एक दो पॉइंट का यहाँ पे लॉस हुआ था, क्योंकि ये फिर नीचे आ गया, नीचे आ गया तो अराउंड ये पाँच रुपये पे मैंने इसको यहाँ पे काट दिया था। तो दस हज़ार क्वान्टिटी के हिसाब से कल बीस हज़ार का लॉस हुआ था। फिर मैंने इसको छोड़ दिया था कि अब कुछ नहीं हो सकता, देखेंगे अब कल के ट्रेडिंग सेशन में। आज के ट्रेडिंग सेशन में भी सेम निफ्टी ने ब्रेकआउट दिया, ठीक है। आपको यहाँ पे एक ब्रेकआउट मिला, मैंने थोड़ा सा इसको नीचे ही खरीद लिया था जब ये मोमेंटम मतलब डे हाई जैसे क्रॉस हुआ था तभी मैंने खरीद लिया था, बट आपका यहाँ कहीं इसने ब्रेकआउट दिया था, यहाँ पे हमारा ट्रेंड बना था 18,130, सॉरी यहाँ पे हमारा ट्रेंड बना, ये हटा देता हूँ मैं, ये हमारा हाई बना। जैसे इसने इसको ब्रेक किया, ब्रेक करने के बाद ये ऊपर कामकाज करने लग गया था, तो मैंने इसको बाय कर लिया था सेम ऑप्शन को। तो आज अराउंड इसी लेवल के आसपास ये मेरे को कल मिला था। कल साढ़े सात पे ख़रीदा था, आज भी मैंने साढ़े सात, आठ पॉइंट आठ पे ही ख़रीदा था इसको। सेम टेन थाउजेंड क्वान्टिटी यहाँ पे मैंने परचेस करी थी। फिर मैं वेट करता रहा कि क्योंकि आज थोड़ा सा बैंक निफ्टी भी सपोर्ट कर रहा था, आप देख रहे हो यहाँ पे थोड़ा सा बैंक निफ्टी भी सपोर्ट कर रहा था, यहाँ पे आप देख रहे हो ये कंटिन्यूसली मोमेंटम आ रहा था। तो मेरे को लगा कि निफ्टी भी मोमेंटम दिखा सकता है, बट क्योंकि छोटे-छोटे रेजिस्टेंस थे तो उसको पार करने में इसने काफ़ी ज़्यादा टाइम लगाया। तो अराउंड जब ये मोमेंटम हुआ तो ये ऑप्शन की वैल्यू अराउंड पहुंच गई थी अराउंड पंद्रह सोलह के हाई जो बना था वो सोलह का और पंद्रह चौदह के आसपास ये काफ़ी कामकाज कर रहा था।
तो जब ये निफ्टी इधर ये यहाँ पे जाके निफ्टी थोड़ा सा साइडवेज सा जाने लगा, यहाँ पे ये बिल्कुल, और बैंक निफ्टी ने बिल्कुल पार्टिसिपेट करना बंद कर दिया था। आप देख रहे हो यहाँ पे बैंक निफ्टी ने बिल्कुल पार्टिसिपेट करना बंद कर दिया था, अपने हाई के आसपास ये निकला, इसने ब्रेकआउट तो दिया बट इमीडिएटली ये दोबारा नीचे आ गया था। तो फिर मैंने इस ऑप्शन को अराउंड साढ़े तेरह, चौदह, साढ़े चौदह के आसपास मैंने सारी क्वांटिटी निकाल दी थी। कल का दो पॉइंट का लॉस कवर हो गया था यहाँ पे, और आज करीब करीब पाँच पॉइंट यहाँ पे कमाने को मिल गए, साढ़े पाँच, साढ़े चार, पाँच पॉइंट आप मान के चल सकते हो। तो कल का बेसिकली लॉस कवर हो गया, ये अच्छी बात है, और उल्टा around forty five, forty six thousand rupees में प्लस में आ गया। ठीक है, अब आपको समझ में आ गया होगा कि यहाँ पे out of the money option में किस तरीके से काम किया जाता है और क्यों आपको यहाँ पे बड़े लॉसेस नहीं हो सकते। अब देखो, अगर let us suppose यहाँ पे कोई एट द मनी का ऑप्शन बाय करके रखा होगा तो वो मूव ही नहीं कर रहा होगा। क्या अठारह हज़ार दो सौ की call forty eight, forty nine, forty two, forty eight के बीच में ही अटकी रही। जिसने सुबह मोमेंटम पकड़ लिया होगा उसको एक अच्छा प्रॉफिट मिल गया होगा, नहीं तो यहाँ पे साइडवेज की वजह से ही प्रीमियम डिके हो गए। Out of the money option में क्या है, ये पता है कि सात पॉइंट का प्रीमियम है, सिंपल सी चीज़ है। कल वो ज़ीरो होगा, कल वो मॉर्निंग में खुलते ही, मतलब जैसे ही मार्केट खुलेगा तो वो दो या ढाई रुपये के आसपास खुलेगा, हो सकता है तीन रुपये के आसपास खुल जाए, बट वो ऑलमोस्ट कल जीरो हो जाएगा। बट अगर यहाँ पे आज मोमेंटम आ जाता, मुझे एक्सपेक्टेशन देता कि अठारह हज़ार दो सौ बीस, दो सौ तीस तक निफ्टी जा सकता है, बट जब ये ऊपर जाके अटकने लग गया और बैंक निफ्टी ने साथ नहीं दिया, क्योंकि बैंक निफ्टी ने यहाँ पे एक कोशिश करी थी ब्रेकआउट देने की, बट फिर ये नीचे आ गया था, तो फिर मैंने काट दिया उसको। कल का लॉस कवर हो गया, बस यही बहुत है। ठीक है, अब यहाँ पे हम समझते हैं कि कल की एक्सपायरी किस लेवल पे हो सकती है, बट उससे पहले मैं आपको कुछ पॉइंट बताना चाहता हूँ। देखो, अगर आपने जैकपॉट ट्रेडिंग कोर्स को टेलीग्राम ग्रुप पर देख लिया है, समझ लिया है, अंडरस्टैंड कर लिया है, तो अब आपके लिए एक अपॉर्चुनिटी बन सकती है आ, कल के ट्रेडिंग सेशन के बाद, यानी हो सकता है कल भी एक ट्रेंड बन जाए या फिर कल के ट्रेडिंग सेशन के बाद टिल द बजट आपको दो या तीन ट्रेडिंग सेशन ऐसे मिलने वाले हैं जो मोस्ट प्रोबेबली एक वन वे ट्रेंडिंग हो सकते हैं, either upside either down side. तो हम क्या करेंगे कि हम यहाँ पे अपना कुछ भी दिमाग नहीं लगाएंगे, जिस साइड ट्रेंड बनेगा उस साइड हम दस रुपये से नीचे वाला ऑप्शन खरीद लेंगे। ठीक है, दस रुपये से नीचे वाला ऑप्शन मतलब हम दस से ऊपर वाला भी नहीं खरीदेंगे, दस से नीचे वाला खरीदेंगे, क्योंकि मेरे को एक्सपेक्टेशंस ये लग रहा है कि मार्केट एक बड़ा momentum either upside either down side कर सकता है बजट आने से पहले, यानी एक और मोमेंटम हो सकता है मार्केट में, वो या तो नीचे की साइड हो सकता है या फिर ऊपर की साइड हो सकता है, तो किसी भी साइड हो सकता है, बट हमें वो नहीं पता। हमें ये पता है कि हमें कहाँ पे अपना ऑप्शन बाय करना है। तो जब भी पाँच मिनट का लो या फिर हाई ब्रेक हो रहा है, उसके नीचे मार्केट सस्टेन कर रहा है, तो आप दस रुपये से नीचे वाला ऑप्शन ज़रूर खरीदिएगा। हो सकता है कि उस मोमेंटम आ जाए और वो पाँच रुपये का ऑप्शन पचास रुपये चला जाए। ठीक है, दस का पचास या फिर पाँच का पच्चीस भी चला गया या बीस भी चला गया तो अभी हमारा काम हो जाएगा, ठीक है ना, क्योंकि खोने के लिए हमारे पास यहाँ पे कुछ भी नहीं है। बट एक आध ट्रेडिंग सेशन आपको मिल सकता है। तीन ट्रेडिंग सेशन का मेरा एक्सपेक्टेशन है कि अब मतलब बेसिकली बजट से पहले आपको तीन ट्रेडिंग सेशन ऐसे मिल सकते हैं जिसमें मार्केट एक स्ट्रॉन्ग मोमेंटम दिखा सकता है, either upside either down side. अगर डाउन साइड का होता है तो, तो हम ज़रूर ट्रेड करेंगे, अपसाइड का अगर होता है तो अगर हम छोड़ना चाहें तो छोड़ सकते हैं, लेकिन डाउन साइड का हुआ तो ज़रूर हम ट्रेड ज़रूर करेंगे, ठीक है। इतना समझ में आ गया आपको। अब कल की एक्सपायरी किधर हो सकती है उसको हम समझते हैं। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, यहाँ पे 15 मिनट का टाइम फ्रेम लगाते हैं। अब ये देखो हायर साइड पे अपने रेजिस्टेंस के पास दोबारा से पहुँच गया है, ठीक है। अब यहाँ पे आपको क्या है कि पूरा प्राइस एक्शन चेंज होने के लिए देखो ये इसी लेवल पे इसने रेजिस्टेंस फेस किया है और इसके ऊपर इसका प्राइस एक्शन चेंज होता हुआ दिखाई देगा निफ्टी के, ठीक है। इतना आप क्लियरली समझ लीजिए। दूसरी चीज़, अगर आप थोड़ा सा गौर करोगे तो आप इस चैनल के अंदर आपने काफ़ी हद तक कामकाज किया है, तो जाहिर सी बात है आपके पास क्या है, एक अपॉर्चुनिटी है कि इस चैनल के बाहर निफ्टी जिस साइड निकलता है हम उस साइड एक ट्रेड करने की कोशिश करेंगे। डाउन साइड पे हम ज़रूर ट्रेड करेंगे क्योंकि ऊपर की साइड पे क्या है कि छोटे-छोटे रेजिस्टेंस बने हुए हैं इसके लिए, बट नीचे की साइड पे क्या है कि ये पूरा चैनल का ना पूरा बॉटम खुला हुआ है अठारह हज़ार तक। तो अगर ये नीचे की तरफ दोबारा से आना स्टार्ट हुआ तो हो सकता है फ्लो में ये दोबारा से अठारह हज़ार पचास, अठारह हज़ार जा सकता है। ये चीज़ ध्यान में रखिएगा। तो नेगेटिव ट्रेंड बनता है तो हम डेफिनेटली यहाँ पे ट्रेड ज़रूर करेंगे, ठीक है। तो इस चैनल के अगर नीचे निकलता है तो एक बार ज़रूर सेल करिएगा, स्टॉप लॉस यही डे हाई का लगा लीजिएगा, आज के हाई का लगा लीजिएगा। ऊपर निकलता है तो मेरा कोई व्यू नहीं है क्योंकि ऊपर तो मार्केट बहुत धीरे धीरे रोते रोते ही जाएगा। नीचे अगर ये आया तो एक बार फ्लो में जा सकता है, ठीक है। निफ्टी में आपको समझ में आ गया ये चीज़। बैंक निफ्टी में देखते हैं तो बैंक निफ्टी ने क्या किया है, आज एक इंपॉर्टेंट चीज़ करी है बैंक निफ्टी ने कि forty two, forty two five hundred के नियरेस्ट इसने काफ़ी देर तक कामकाज किया है, ठीक है। तो सेम चीज़ हम यहाँ पे भी अप्लाई कर रहे हैं, ठीक है। अब देखोगे इस चैनल के बाहर अगर ये बैंक निफ्टी निकलता है, ठीक है, तो एक अच्छा मोमेंटम यहाँ पे हो सकता है। तो बेसिकली क्या है कि आपको यहाँ पे अगर ये निकलता है, ऊपर निकलेगा तो 700 तक का इसको टारगेट मिल सकता है, और अगर ये नीचे निकला तो जाहिर सी बात है नीचे फिर इसके पास forty two, forty two thousand hundred और फोर्टी टू थाउजेंड ये टारगेट आपको मिल सकते हैं, ठीक है। इतना आपको समझ में आ गया। और एक्सपायरी से पहले इसने कंसोलिडेशन दिखाया है तो जाहिर सी बात है कि एक्सपायरी पे चांसेस बन सकते हैं कि ये एक बड़ा मोमेंटम कर दे, तो थोड़ा सा आप इस चीज़ पे अलर्ट रहिएगा, ठीक है। इतना आपको क्लियरली समझ में आ गया। सेम चीज़ निफ्टी का, निफ्टी ने एक मोमेंटम किया उसके बाद साइडवेज चला गया, तो निफ्टी का भी मोमेंटम इसी तरीके से रहेगा, ठीक है। अब ऑप्शन चेन डाटा को अगर हम यहाँ पे देखें तो करेंटली अठारह हज़ार दो सौ की कॉल पे सेवेंटी फोर लाख का ओपन इंटरेस्ट है और पुट पे कितना है? ट्वेंटी नाइन लाख का ओपन इंटरेस्ट। अठारह हज़ार सौ की पुट पे नाइन्टी फोर लाख का ओपन इंटरेस्ट है, कॉल पे कितना है? फोर्टी वन लाख का ओपन इंटरेस्ट। इसका मतलब क्या है, अठारह हज़ार सौ के नीचे ये ट्रेड करना स्टार्ट करेगा तो प्रॉब्लम वाली बात है। अठारह हज़ार सौ के ऊपर जब तक टिका हुआ है तब तक यहाँ पे थोड़ा सा मार्केट इस लेवल को होल्ड करने की कोशिश करेगा according to the option chain data. But अगर प्राइस एक्शन नेगेटिव बनता है, मैंने बोला ना निफ्टी अगर ये अपने अठारह हज़ार एक सौ तीस के नीचे ट्रेड करना स्टार्ट करता है तो फिर आप एक बार सेल करके काम कर सकते हो, क्योंकि फिर सिंपल ही रेजिस्टेंस को ब्रेक किया, यहाँ पे रेजिस्टेंस लिया और फिर ये नीचे जा रहा है तो डेफिनेटली आपको सेल करना चाहिए, ठीक है। और अगर इसी में बैंक निफ्टी ने भी पार्टिसिपेट किया नीचे की साइड, यानी फोर्टी टू थ्री फिफ्टी के नीचे अगर ये बैंक निफ्टी निकला तो डेफिनेटली आपको सेल करना चाहिए। ऊपर भी ब्रेकआउट आ सकता है, बट ऊपर के लिए मैं क्या है कि थोड़ा सा मैं पॉजिटिव साइड पे ना मार्केट थोड़ा सा रुक रुक के जाएगा, समझ रहे हैं। जब तक ये forty two, eighteen to fifty के ऊपर नहीं निकलता तब तक थोड़ा सा अटक अटक के जाएगा। अगर अठारह हज़ार दो सौ पचास निकालना है तो जाहिर सी बात है बैंक निफ्टी को भी बयालीस हज़ार सात सौ निकालना पड़ेगा, उसके ऊपर एक स्ट्रॉन्ग मोमेंटम बन सकता है। तो ये चीज़ आप क्लियरली ध्यान में रखिएगा, ठीक है। ग्लोबल मार्केट की सिचुएशन देख लेते हैं। करंटली इंडेक्सेस फ्यूचर्स में जाते हैं तो यहाँ पे देखने को मिलेगा हमें कि फ्लैट से कामकाज कर रहे हैं, आपको कोई यहाँ पे पॉजिटिविटी और नेगेटिविटी नहीं दिख रही है। छः पॉइंट डाउ नेगेटिव है और नैस्डैक भी फ्लैट ही है, कुछ यहाँ पे कोई चेंजेस नहीं है, ठीक है। तो I hope दोस्तों ये पर्टिकुलर डाटा आपको समझ में आ गया होगा। दोस्तों फिलहाल इस वीडियो में इतना ही है। I hope ये वीडियो आपको पसंद आएगा। वीडियो पसंद आता तो लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा और चैनल को जो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं सुधीर लेके आता रहूँगा हर दिन आपके लिए नए नए वीडियो। इसी के साथ शुक्रिया दोस्तों, जय हिंद।